नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स करेंटों कुर दोओार्टेन्मेंट करेंटर्टेन्में 山沉 कर प्रोसा है प्रिम जार बारा चानल्स कर दे कर दे ले मलेड बर्ड़ созд we Продолжение следует... हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है अगर ने भी कितना भागयवान हुँ भगवान का प्रशाद सबसे पहले मुझे हुआ हुआ इसलिए भगवान की सेवा में सबसे पहले तुम ही आते हुआ बड़ो ने खाया है, सेवा में मेवा है, अपने राम को तो वही ने खाया है ठीक है, सेवा करते रहो, मेवा खाते रहो और रखा भी क्या है? चलो, ये दो, और मेवा, बस कामिनी, उठ, इसकी तो आखी नहीं खुलती एक वो है जो हमेशा भगवार की सेवा में लगी रहती है और ये उठाने पर भी नहीं उठती आँ, इस होने दो, ये उठेगी तो घर में भोचाल आ जाएगा क्या मतलब? मतलब जानना चाहती हो मा ये उठेगी तो शंकर और पारो का फ्रेम नाचा कांग हो जाएगा इसली बड़ी बात तेरे जुबान पर आई कैसे? मा, तुम हवेली में रहकर भी अंदर की बातें नहीं जान पाते और बाहरवाले अंदर आये बिना सब कुछ जा लेते अच्छा, तो तू किसी के बेकाने में आकर अपनी बहन पर लंचन लगा रहा है? पहले कानों ने सुना था मा, आज आखोने देख लिया इसलिए जबान पर आ गया प्रताप, बंग कर अपने जुबान मा, तुम मेरी तो जबान बंद कर सकती हो, लेकिन दुनिया वालों की जबान बंद नहीं करता होगी अब भी कुछ नहीं बगड़ा मा, जितना जल्द हो सके शंकर को हवेली से बाहर किया जाए ऐसा करने से भी तो खांदान के माते पर लगा हुआ कलंग नहीं धूल सके गा प्रताप बेटी, यह तो पागल है, इसके बाद क्या सुनती है? नहीं मा, प्रताप को अपने खांदान की इव्ज़त का बहुत खैल है लेकिन यह मुश्किल तुम से आसा नहीं होगी प्रताप मैं करूगी शंकर इस हवेली से जरूर जाएगा लेकिन अकेला नहीं पारों को बैहोकर उसे साथ ले तेरा दिवक तो नहीं चल गया? हाँ मात चल गया है सबीतो मैंने अपने जीवन का फाल्चा कर लिया है मैं मेरे साथ बैहा करना होगा शंकर इस पागलपन का अभी कोई जवाब हो सकता है? यह पागलपन नहीं है मेरे जीवन का सवाल है तुम्हे जवाब देना ही होगा अच्छा जवाब देना होगा फिर ज़रा सोचने दो शंकर यह मज़ा करने का समय नहीं है मुझे मेरे सवाल का जवाब चाहिए ऐसा सवाल करने से पहले तुमने यह भी सोचा है कि मैं कौन हूँ? क्या हूँ? मैं एक अनात हूँ आप लोग ही मेरे सहारा है आप लोग ने मुझे पाल पूस के बढ़ा किया है ऐसी बात मैं सोच भी नहीं सकता मैं दुन्या वालों को क्या मूँ दिखाऊंगा? इदाजी को क्या मूँ दिखाऊंगा? तो क्या अप तुम मूँ धाने लाइक रह गए हो? क्यो? मैंने क्या पाल किया? लोगों में तुम्हारे और मेरे चर्चे हो रहे है और उनका मूँ बंद करने का एक ही हुआ है हमारी शादी पारो तुम्हें भाविशे का सोचा है? पूरा अंदकार है इसने कहा नादा ना बनो पारो यह खेल दमाग से निकाल दो शंकर मुझे मेरे कवाल का जवाब चाहिए तुम जवाब के लिए इसी तरह जिद करती रहोगी पारो तो मुझे इस घर को छोड़ के चलना जाना पड़ेगा मैंने मा और भाया से यही कहा शंकर इस घर से जाएगा लेकिन पाल के साथ क्या? हाँ शंकर और अगर मैंने ना कहा तो? तो तो पारो इस दुन्या से हमेशा के लिए चली जाएगी पारो? यही मेरा फैसला है नहीं नहीं रक्षमी यह अभी नहीं हो सकता अपने ही तुक्रों पर पलेवें पिखाई से पारो की शादी कर दो तो उसका पतीदी सावित्र के पतीक करें खांदारी होगा स्वामी धीरस ने काम लो धीरस का सहराल के में खामोश नहीं बैशाता पुली नदर रखने वाले क्याथे फोड़ दूगा जलील कमीने है तेरी इतनी मजाब इनके लिए आसा दिया था के मेरी इठाव में पैसकर मेरी इंज़त लूटे इज़त लूटने वाला बुस्तिल होगा है ठाकुर साथ सामने नहीं आता अभूश नमकराम मैं तेरी जबाल हो पुलेगाज मैं हुई ये नहीं वरना मैं तेरी भी जिननगी की परवा नहीं कूँ मामने रुक जा रहा हूँ उनसे शायब गुस्ते कि आप थड़ी हो जाए तेरी तमाशा देखने के लिए मैंने इन बच्चों को जनुद दिया है लक्ष्मी तुम बिजने मत बोलो लक्ष्मी क्यों न बलू क्या मैं इन बच्चों की माँ नहीं मैं भी इने प्यार करता हूँ लक्ष्मी लेकिन खालाम चीज़त मुझे बैरा पारी इसे विचार से साबीत तरे की जिननगी परवाद होगी पती चुगए और शराब में गहरा है प्रेटी करदीना मुश्किल हो गया है पहले उस पर गोले बार कर उन्हें हासिल कर लेजे फिर दूसरे गोले पारवादी पर चलाईए उसे पास कावें में कंबार दालिये क्याली खतम हो जाएज चलाईए गोले चलाईए चलाईए आरो तु खना खने नहीं आए अच्छा ले मैं यहीं ले आए ले, खा ले नहीं मा, मैं नहीं खाऊँगी अपर तु अपने आपको यह भी परिशान किये रही तु मैं क्या करूँगी मेरी चिंता छोड़ तो मा यह तु इस लिए कह रही है कि तु बेटी है मा नहीं मा मैं तुम दोनों बाप बेटी के जिद से तंग आ गई हूँ कैसे कैसे करके उन्हें कुछ रहा पिलाई हूँ तो तु इधर खाने से रूठी बैटी है मैं सच कह रही है मा मुझे बिलकु फूख नहीं है फिर भी थोड़ा सा खाली सुनते पेट नहीं सुना चाहिए अलो बेटा सुना तुमने अगर हम ठड़े दिल से सोचेंगे तो बात बन सकेगी क्या यही पारो अपने जीवन का फैसला कर चुकी है वो तुम्हारी ही बेटी है जान दे देगी मगर बात नहीं कल सकेगी तो फिर क्यों न उसका बया करके शंकर को घरदामाद बना ले इससे क्या होगा दुनिया पर नहीं जाएगी कि गवे पर हाथी का जू चरा दिया उस वक्त दुनिया कुछ नहीं कहेगी मगर पारू ने जिद में आकर कुछ कर लिया तो जरूर कुछ नो कुछ कहेगी जिद में आकर पारू की जिद Ne, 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 ऐसे कभी नहीं हो सकता, ऐसे नहीं हो सकता, तू फिक्र मत करू। मुझे एक एलाच वो, सोच नहीं हो, सोच नहीं हो कर दोने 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 कर दोन पुल जैसी बची तो एक भीकारी के पल्ले पाल दिया अरे भाई इसमें भी कोई राज हो जो रुख जो ए भगवान क्या ठाकुर साब तो अपनी बेटी इतनी भारी हो गई उसे कुए में डखेल दिया अपने मत को हो गहल ठाकुर साब कोई सठ्या तो नहीं गया तो चान सी बेटी का जीवन परवाब कर दिया मुझे तो डाल में कुछ काला नजर आता छोड़ो भी इससे हमें क्या लेना दोया धनवान के गर में पलकर जवान हुई और जब जिन्दगी का मदा लेने का समय आया तो गरीब है से बन दोगान के सी अमीर को गरीब है आप सही कहते हैं यह हुई नो कोई बात मा ये लो और मुझे बिदा कर दो क्या बिदा शादी तो तेरे मर्जी से हो गई है फिर घर छोड़ने पर क्यो तुली हुई है इसलिए कि मुझे अपना घर बसाना है मा तेरे पती का कोई घर होता तो मुझे चिंता नहोती आखिर जाएगे कहां मेमान को विदा करते समय ये नहीं पुछा जाता कि वो कहा जाएगा कहा रहेगा अच्छा तो अपने आपको मेमान समझती है मैं ही क्या बलकि हम लड़की अपने माबाप के घर में उस वक्त तक मेमान होती है जब तक उसका विवान हो जाएगा मा पेटी जुब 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 फुलो फुलो दिदी आरो तुम इतनी समझदार होकर तुमने ये जो नादा नहीं किया अच्छा नहीं किया मैं अपना अच्छा बुरा खुद समझती हूँ दिदी मुझे सिर्फ तुमारा आशिरवाद चाहिए खुश रहो मा बेटी मालिक विच्य को विदाई न दोगे हर बेटी के बाप को सबर करना ही परता है मालिक इसी कहते हो रामु लेकिन दुख तो इस बात का है कि इतना सा पुछ होते हुए थी मैं लुट सा गया हूँ नादान बेटी के सित के आगे चुक गया हूँ एक अलाद जो इस घर में विद्यादान लेने आया था कन्यादान लेके जा रहा है क्या जादान लेके यादान लेटी जो एके लिए खिछेगे घरावेखिजी विए भी कि रिटरशनी पिए। शेंकर, याजप रशेखिए लेकिन इज़िट जिने की बसर करने केडी दे मेरू भूँचर अँग। लिलो, कैसलार अवागे लिलो बैडर गरेप कबी अबनमान होता है उपतारी उसको रखने के लिए मुझे दालत नहीं, आपका अशिरवाद जाए आशिरवाद लेकर खाली हाथ जाओगे कहाँ, सर चुपाने कुझे कभी है भगवान की दुनाया बहुत बड़ी है तदाजे, आपका अशिरवाद में गया, सब्ती कुझे भगवान तुम्हारा होसला बनाया रहती है, जहाँ भी जाओँ, फुश रहूँ इस घर के दर्वालों तुम्हारे ये सिदा खुले रहेंगे पारु बिटिया, पारु बिटिया अरे, यह तो रामु काका क्या वास है, तांगे वाले, तांगा रोको पारु बिटिया रामु काका, मैंने तो सोचा का, तुम अपनी पारु बिटिया को भूल गए बिटिया, अपने गरीब काका की ये भेंच सुईकार कर लो काका, जब मैंने अपने माता पिता से कुछ नहीं दिया, तो तुम्हारे माबाप बहुत अमीर है, उनके पास जान दौलत सब कुछ है, मगर तुम्हारे रामु काका तो बहुत गरीब है और गरीब के पास दिल के सुवाय कुछ नहीं होता, इंकार कर दोगी, करीब का दिल तूट जाएगा और दिल तूटने से भगवान भी नाराज होता है, नहीं बेटा, मैं नहीं चाहता, भगवान भी तुछ से नाराज हो बेटा, नहीं बेटा अरी भागवान जरब देखना तो कौन आया? तुम खुजी क्यों नहीं देख लेते, नहीं यहां फास को बैठी हो बैठे बैठे बढ़ रहे हो क्या? अच्छा बाबा, मैं ही देखता हूँ कौन है भगवी? अरे, शंकरी मेरे दाजो नमस्ती भाई साथ भाई साथ, छोड़ भाई साथ, देखने तुझे नहीं नहीं, पहले मूह दिखाए देने होगा मुह दिखाए, तो भाई को भी क्या अरे, शंकरी, अरे, भागवान शंकरी, भाई, जल्दी तो आओ, देखो कौन है अरे, ऐसी कौन सी आफ़ा कादरी तो इतना चीख चिला रहे हो तुम्हे तो हर वक्त नमस्ते भावी चल्द अरे, भागवान, देख क्या रही है ये अपना शंकरी है, शंकरी और ये इसकी भावी अरे, इसकी नहीं, ये तो अपनी भावी है ये तो इसकी वो है, जो तू मेरी है मतलब ये की समझ गई ना? हाँ, हाँ, समझ गई अरे, भाईया, ये तो अहम ही है, जो इनके साथ निब रही है हमारी जेगे कोई और होती, तो सुबह की शाम चली जाती आओ बहन, इनके साथ तो अच्छों के दिमाग खराब हो जाए दासो, तुम दोनों हमेशे यूही लड़ते रहते हो गया नहीं यार, बतानी याज उसे क्या हो गया वैसे दिल की बुरी नहीं है, तुम उसकी बात के कुछ ख्याल नखता अज़ा पहले ये तो बताओ, तुमने चुपचाफ शादी कर ली, और हमें बुलाया तक नहीं क्या बताओं दासो, बात ही कुछ ऐसी थी क्या वात थे? सुनग तो अभी तब तुमने सुसराल का मूँ नहीं देखा अरे, क्या हुआ है तुझे? अरे, क्या हुआ है तुझे? जिप जिप देले जुपरे कमबक, इतना भी नहीं ख्याल के घर में महमान आये हुए है पैसे के जैने मिमान क्या होते है कहां है देवर जी का घर? काश अपना भी कोई घर होता शंकर, तो क्या ये कोई दूसरे का घर है? नहीं नहीं दासो, अगर दूसरे का घर समझता तो यहां आता ही ये चीत है कि हम कोई गैर नहीं लेकिन अपना घर अपना ही होता है देख शंकरी, तू अगर ऐसी दिल तोड़ने वाली बाते करेगा न तो मैं तरी शिकायद तेरी भावी से कर दूँगा अरी भावी ये क्या तुम मेरा मतलब अरी ये क्यों लाएगी? अरी ये क्यों लाएगी? सुनी, जाए पेकर बात जिरते भावी जड़ा एक बात सुनना याना मतलब ये है कि भावी तुम इसे अपना ही घर समझना इसकी बातों का कुछ ख्याल न करना अगर किसी किसिंती तकलीफ हो क्या अपने घर में कोई तकलीफ नहीं होती भावी? क्यों नहीं होती भावी? देख शंकरी भावी किनी समझदार है हाँ भावी तुम इसे अपना ही घर समझ कर सब बर्दास कर लेना थोड़े ही दिनों में भगवान साब ठीक कर देंगे तुम ठीक करते हो भाई है अफो इस महिंगाई ने तुम तंग कर दिया लाग कार्ट कपट करो मगर पूरा ही नहीं पड़ता पहले जमाने में जब कोई घर में महमान आ जाता था तो लोग उसी भगवान का आउतार समझते तो मगर आप मुस्री पर समझता है अरे क्यों न समझें, महिंगाई जो इतनी है अपने ही पेट को पूरा नहीं पड़ता तो कोई दूसरे का पेट क्या पूजेगा शीज़ केटे का आप मुस्रा तो आजकर किसे को किसी के यहाँ जाना ही नहीं चाहिए पारो, अजर चाय पी चुकी हो तो चलो, बाहर घूम के आते अभी आई देख शंकरी, तेरा ये बेटुकापन अभी तक नहीं हिया अभी अभी तो थका मता आ रहा है वो वेचारी भी ठकी होगी और आप हैं कि घूमने जा रहा है ये सब बाते तुमारे समझ में नहीं आएगे अच्छा, अच्छा समझा साव जड़ा मेरवानी करके जल्दी लोटना ऐसा नहो कि घूमते घूमते बिलकुल ही घूम जाओ घवराव मेहिदासू, अगर हम घूम गए तो हमारे भावी तुमें नहीं गुवाएगे संगया? आओ वो लोग तो घूमने जा रहे थे लेकिन तुम इतनी लल्चाई हुई नजरों से क्या देख रहे हो? अब तो सिर्फ देखना ही देखना रह गया भागवान क्योंकि हमारा तुमारा तालमेल तो कभी सुर में हुआ नहीं कि हसीन जोड़ों की तरह हम भी कभी यानी की मतलब है मुझे एक बात बताओ शंक्री से कुछ पता भी लगाया या नहीं? कौन सी बात? अरे यही के वो देवी जी जो उनके साथ आई है वो उनकी है कौन? जो तुम मेरी हो चलो दिल लगी में बात मत उड़ाओ तो क्या तुम मेरी हो यह दिल लगी है? अजीब आदमी से पाला पड़ा है मैं कहती हूँ यह वो नहीं है जो हम तुम है वो भी कैसे सकती रही? ओफो श्रीमान भूंदू दास जी नहीं स्री राम दास जी मतलब तो एक ही है मैं यह कह रही थी कि आपके शंकरी साव और वो देवी जी पती-पत्नी नहीं हो सकते तुम्हारे कहने से तो यह हुआ कि इन बच्चों के बात ही हम नहीं हो सकते देखो जी जबान सबाल के बात करो नहीं तु मैं भी कुछ कह दूंगी हाँ शे भगवान जरह आइस तो चलू ना तुम्हारे साथ साथ चलने के लिए तो मैंने सारे खानमान का साथ छोड़ा है इसलिए तो मुझे अपनी किसमत परनाज है के मेरी जीवन साथ ही कोई मामुली औरत नहीं ही साहस की देवी है देवी का नाम और स्थान पारो है और स्थान यह चोड़ो ना कोई देखेंगा तो प्रह कैosition चोड़ो ना चोड़ो चोड़ो ना कोई देखेंगा तो यह तुम्हेरे जिन्दगी के इतने करीब है इतने करीब है ओ देखा सूरियों का खुसला कितना प्यारा है क्यों तुम्हे पसंद नहीं है मेरी पसंद ना पसंद का दो अब सवाली प्यारा नहीं होता जो तुम्हे पसंद है वो मेरी पसंद है मुझे तु बहुत पसंद है कितना प्यारा खुसला है इसे तरह अपना वे एक छोटा सा खर हो जहां दुनिया की दुखों से दूर इत्मिनाम की सांस ले सके वहां की हवा में सिर्फ हम दोनों की सांसे मिली हो ताकि बिना जुबान से कुछ कहे एक दुसरे की दिल की बात समझ ले भगवान पर भरुसा रखो पर तुम्हारी अच्छा जर्यों पुरिया होगी जब मैं मा की घर से चली थी तो पिलकुल नहीं खबराई थी लेकिन जब तुम मुझे यहां ले आये हो तो सच मुझ खबरा गई हो मुझे इस बात का ख्याली नहीं रहा पाद जिस लड़की ने अपने माबाप के सर का बोज बना गवारा ना किया वो दूसरे के घर चैन से कैसे रह सकेगे बहुत बड़ी फूल हो गए मुझे शर्मिंदा नहो इसमें तुमारी कोई गल्ती नहीं डूबने वाला तो तिनके को भी साहरा समझ लेता है गुलाब के फूल ले लो गुलाब के फूल गुलाब के फूल कि इतने संदर है गुलाब के फूल ए फूल वाले इतराना एक गुलदस्ता मैं कितने खुब्सूरत है ये फूल कितना पैसे हुए एक रुपैसा रहने दो ये फूल पी कुछ खास नहीं है ले जो पाई चलो हमें देर हो रही है वो लोग हमारे राह देख रहे होंगे चलो इसनी देर हो गई अभी तक तुम्हारे महमान नहीं आये अरे आते होंगे नहीं नहीं शादी है घुमते खिरते आएंगे अच्छा अच्छा तो तूम दाइट करें इंपजार करो मैं तो चली खाना तो कुछ अच्छी चीज़े बनाई है ना अरे करने वाले तो खुछ को बेज कर मेहमाद की खातिर करते हैं वो होंगे दानवीर करंग की आउलाद में से मुझे तो अपना घर चलाना है घर को तमाशा नहीं देखना समझे समझा भगवान के लिए जरा आइस्ता बोलो कहिए आते आते उन लोग ने सुन दिया तो क्या जहेंगे तो क्या कहेंगे क्या करतशा न आ किए ना जाने कपकी मुलाकर आ गये तरनादे बंक्ये क्यों मुझे जरील करने पड्ली के तो नहीं ज initiatives को वो बड़ी आनबान वाला match जबी एक छोड़ दो दो आदमी आदे खर में बैट गैसे ये भी नहीं सोचा के बाल वच्चों का घर है कैसे चलता होगा अरे अरे तुम लोग आगा है इसनी देर कहां लगा जी कब से हम इंतिजार कर रहे हैं क्या बताऊं दासू आप तो कफे जाते लेकिन ये डेवी जी कचोरियां खाने जो बैठी तो उठने का नाम ही नहीं लेती थी सच मुझ भाई साब आपके इलागे में कचोरिया तो बहुत अच्छी बनती है हम डोनों ने इतने खाई ही कि पेट भर गई मगर जी नहीं भरा अगर एने बदहजमी का ख्याल ना हो तो तो शायद थाल की थाली साब कर लेती तो अच्छा चलो खाना खालो ठंडा हो रहा है अरे भाईया इतनी कठा सुने के बाद भी कहते हो खाना खालो खाना क्या पेट के उपर बाद ने ये बाई साब लेकिन तुम्हारी भावी जो नाराज होंगी अब वो तुम्हारी तरब बुद्धू नहीं है पारो उने समझा लेकिन मेरी खाती थोड़ा सा खालो भाईया तुम्हारे खाती तो जाहर भी खाता हूँ चलो जब ये लोग खाकर आये हैं तो फिर क्यों परेशान कर रहे हो मौसम भी खराब है कुस हो गया तो हाँ वाबे तुम ठीक कहती है इनकी तो जैसे अकल मारी नहीं है इनकी तो आदत ही ऐसे है भाईया इनको बखने दो आओ बहन जो कुछ भी कहा शंकरी मगर ये बात मेरे हलक से नहीं उतती तो अचीव आद्मी है ज़हा बात का बतंगर बना दिया बात जरा सी हो जब अचार, खा मेरी कसम, तो तुखाना खागया है? देख, देख रासो, दोस्त के घर आकर दोस्त की कसम खाना, क्या दोस्ती की तौहीं नहीं होती? बहलावा देकर मेरे यकीन को न डगमुगा, शंकर. तुझे हो क्या गया है? अच्छा तेरे पिनान के लिए मैं अपनी कासम खाता हूं बस मत कासम खाशंकर अब मैं कुछ नहीं कहूंगा इस तो हाग रात एक दुल्हा और दुल्हन के मिलन की ये पहली रात जिस रात की लोग मजे लेकर मिसाले दिया करते हैं जिन्दगी की सबसे हसीन रात जिस रात की लोग सपने लिखा करते हैं क्या हो गया है तुल्हें मुझे कुछ नहीं हुआ पारू हुआ है तुम्हारे एक दुस्मत को जिसे विदाता नहीं बनाया है महरे मेरे मालेक तेरा भी जाओने गर से बाहर यह तुम्हारी पहली रात है और वो भी अपने पती के साथ लेकिन बुखे पेड़ यह किसमत का खेल नहीं तो और क्या है वारू क्या सोचकर तुम्हें मुझे ब्याद किया था कौन से सुनेरे सपने देखे थे जिसके खा दे तुम्हें अपना सुक्षेन का बलिदान किया चुप रहो भगवान के लिए चुप रहो वरना मैं रोह दूँगे नहीं परो रोना मर वरना किसमत हसे ही और मैंने ही चादो वो बेतर घंप रहस है अगर तुम मर्थ होकर दिल छोटा किये रहोगे तो फिर मैं तो औरत हूँ कैसे अपने दिल को काभू में रख सकूँगी आन के लिए तो लोग जान तक देते हैं अगर एक राथ में भूगाई सोना पड़ा तो इसने कौन से आफ़त उत पड़ी लेकिन यह सब हो तो मेरे ही वज़े से नहीं बाव हाँ, एक जगह है लेकिन लेकिन क्या बोलते क्यों नहीं जब क्यों होगे वो ऐसी जगह है जहाना तो हम खाली पेट और खाली जेब पहुंसकते हैं और ना तुम रह सकते हैं यह तुमने कह सके दिया हम हर जगह रह सकते हैं हर जगर पहुंच सकते हैं, बताइए बसाई, वह है कहां और किसके हैं अपने नानी हाल में, अपनी है लेकिन मैं सच कहता हूं पारो, तुम्हा नहीं रह सकोगे यह बात पर तुम उस वक्त करना, जब मैं कोई शिकायत करूगी मैं तो कर सुबह अपने घर जाओगी, अपने घर जानते हूं, लड़कियों का सफर माबाप की घर से शुरू होता है और लड़ी की घर खत्म होता है वो सब तो ठीक है, मगर अगर मगर मैं कुछ नहीं सुनी यह लोग की क्या अपने नहीं हाई के है, पर अपने ही नहीं नहीं, पर यह कैसे हो सकता है तुम्हें मेरी कॉट ले मुनी, मिठाई खा लेना आतेवक न्यों ही चली आई थी इससे बच्चन से से लिंदा अरे इसकी क्या जरूरत थी अपना ही तो घर है हाली हाथ चली आई थी, तो क्या हो गया अच्छा दा सु शंकरी, यह चोट मैं जिंदगी भन नहीं भूलूँगा ते दोस्त चलते वक्त ऐसी बात नहीं किया करते तु मेरा दिल तोड़कर जा रहा है और कहरा, मैं आह तक न भरूँ अच्छा भागो, माफ करना हमने आप लोगों को प्रोहत पखले अरे क्यूं शर्मिंदा करती हो कुछ रोज और रहती तो एक दूसरे के दुखदर तो समझते अच्छा नमस्ते नमस्ते भागवान शुखी रखे अरी भागवान तूने तो आज मेरी नात करवा दी उससे तो इसना भी नहीं हुआ कि घर में नहीं दुलन आई थी जाते समय उसके आचल में थोड़ा सा गुड़ चावल ही बात देती कौन से अपने सगे सुद्रे या रिष्टे नाते वाले से अरे दोस्ती से मजबूत और कुई रिष्टा होता है हर एरू, गैरू, नत्तू, खैरू की दोस्ती कैसे तांगा रोको जो तरा तांगा हवेली की तरक से ले लो लेकन नहीं, ऐसी बात नहीं शायद मा दिखला है थे अलो भाई, बाजार की दरह से टांगा लेगा पारो, पारो पारो, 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 पारो पारो अलो अलो नहीं नहीं बास नहीं बागी पर इधर से टांगा क्यों लिया तो तुआरे आखे क्यों मराए इन सारे सवालों के मेरे पास जवाब नहीं मुझे सिर्प सासुराल जाना है इस है चलो बेटांगे वाले गवाला माँ बिटा पारो आ रही है नहीं तो मैं अभी बाहरी से आ रहा हूँ वहां तो कोई नहीं कोई नहीं अच्छा पारो के लिए तुम पागल हो जाओगी माँ पागल हो जाओगी अच्छा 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 अ आच्छा अच्छा अच्छा नश्चा अच्छा जुचा पावा भाय को रादे माँ उटिया को इख बिट्वा था वो बिट्वा एक्षव ओरत लेकर आई गवा है अरे तुझ का बोल रहा है कुछ सा समचाई नाई सुने का नाई जुटा सुना वो घंदर के मालिक ठाकुज बाबा की इख बिट्वा था वो पिछबा क sözला ही दुलनिया, रुमान ऐसी दुलनिया लेकर आए कर दुलनिया आप अब यहींदा दुलनिया ऐसे आनले लिज़त, आवा चवीलह रोगा मामाँKI लेकिन मामा क्या है वहूप हमारा घर तुम्हारा घर वो देखो खंडर वहाँ पहले तुम्हारा घर था अच्छा खेलो परण मामा अरे ओ सुखिया अरे हम भी सुनेंगे मामा का काते है अरे कहता हू हूँ अरे कहता हूँ न आते हो बाबा आते हो कहाए को तो चलाता है मेरे सुने से जीवन में लो बहार चाए मेरा खंड है स्वर्ग बनाने स्वयं लक्ष मीयाई गरीह लक्ष मीयाई स्वागतम स्वागतम सुष्वागतन सुष्वागतन स aime सुष्वागतन सुष्वागतन स pra uft गल्माब बम्मम अ व ममा जोर लगा के पाउज मागे आख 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 ममा मामी खाय खाय के मोटी हो गई अरे हमको दो पिंडी भाई जल्दी जल्दी तेरे बाप पे मती हो क्या अरे हमार बाप संतार महाय का जो खाई अरे पारो तूने तो सारा घर सजा दे आख तेको तो कितना अच्छा सजा है वाँ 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 बहुत अच्छा है हाँ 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 चलो रुपा चलो पड़ी अच्छी कुछ बहारी है बहुत भुख लई चाओ पैठो ना अरे पहले दिन तुमने इतना सारा बना डाला पहले दिन ज्यादा खुशी होती है न और पहली रात को मुझे नहीं मालूम देख क्या रहे हो खाना थंदा हो रहा है खाओ ना अकेले खाना पड़ेगा तुम नहीं खाओगी मैं बाद में खाओगी तुम्हे भी खाना पड़ेगा मैं नहीं खाओगी लो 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 खाओना खिलाना पड़ेगा तुम्हे बड़े चित्य हो लो तुम्हे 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 था हमारा मुध कीखा कर दी है मुध मिठा करा आओगा अच्छा पापा लो लो ऐसे नहीं तो? ऐसे चले ओटू नुए अब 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 कहाँ? कहाँ है? मैं मैं तो मैं वह उए उशुक्षी दूद लाई हूँ वहत देर से खड़ी हु या हाँ हाँ नहीं हाँ नहीं कुछ देखा? हाँ नहीं नहीं सुना क्या सुना? हाँ सुना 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 नहीं देखा अच्छा मैं चलते हूँ कल सबेरे लोटा लेने आउंगे हाँ जई हाँ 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 मीना चिप-चप खाना खाओ हाँ गई वह चलो खाओ ए बम बोले यह लगी भूख तो किसको बोले अब तो दही का मणका खोले हाँ यह हाँ हाँ अरे अरे थारे दही का सत्तना चलिया क्या करूँ मुझे भूख लगे थे तुके चोरी से खा रहे थे मैंने चोरी से नहीं हाँ अचाichts कोई बादनी तु कोगा तुमरे तो में तुमें खाना खिलाओंगी हाँ तुम मुझे खाना खिलाओंगी हाँ ही बजरंद्मरी यह एका एक बजल कैसे हो गया मकर तुम ग्रम चारदितुए को क्या मालुख है माहाकारी यह बुदल कैसे हो गया जरा बताओ ना तू जाता हूँ ना इस теलक लगाल 200 बीव3 156 चाराओ अच्छा फिर बता लगाय तो मैं तुमेह अपने हाथ तो खिलाओंगी तुमारी आज हमें है अच्छा क्या बात है पहले खाला मैं बात में बताऊंगी अच्छा उसने इतने जोर से दोड़ी गटा था किसने मैं शंकर भाया ने अपने बहु को अच्छा इसलिए दूद लेके गई थी हटा मैं काय को जाओंगी मैं तो ऐसी चली गई थी तो देख लिया नहीं वहां है तो तुमने देख लिया म Kendall अब यहां को देख लाएगा रर्य दूद अधा को भूल गए थे हम बेरे को भूल गया है मामी को बूल गया ले, खाले पटापट इस तरह क्या देख रहे हूँ देख रहा हूँ क्या सचमुष तुम हो या वो खयाल जो मेरे दमाग में खुम रहा है नहीं वो मुर्ति जो तुम्हारे दिल में बसी है लेकिन इस मुर्ति को दुल्हन बनाने के लिए ये सब चीज़ कहां से रही तुम रामु काका के भेंट में से अच्छा अच्छा मालू होता है काका ने अपनी उमर भर के कमये तुम्हें भेट कर दी इसलिए तु उस भेट के साथ साथ खुद को अपनी देखता के भेट करने आई लवी आरा हूँ अच्छा चाँ वज़े क्या कहीं मेरी नजर में लग जाया मगर इसना तुमारी खुबसरती और भी बढ़ा देत पटाने, लगता है पारु बिटिया की हूँ वो क्या लिखेगी, भगवान जाने वो लोग कहा है अरे, तु सच कह रहा है, उसे का हथ है क्या लिखा है मालकेट? थैक, जरा पढ़ने दे अग्वान करे, अच्छी ख़बर है सीतापुर, लिखती है, पुझे माता जी मा, ये चिठी मैं सिर्थ तुम्हारे और रामु काका के लिए लिख रही हूँ क्यूंकि तुम्हे दोलों मेरे लिए ज्यादा बेचन होंगे अपने बारे में कुछ नहीं लिख रहा कुछलता से मैं अपने घर पहुच गई हूँ, जहां पर अपना सब कुछ है यहां पर अपना कोई नव होते हुए भी, कोई गर नहीं अपनी इस छोटी सी जगे में बहुत बड़ी दुनिया है मा और काका के दिल के तरह आशिरवाद दो मा इस तुम्हारी बारो इस दुनिया में फूलती खलती रहे मेरे इस छोटी से घर में पिता जी के शान के लिए तो कुछ नहीं है लेकिन मा के मव्ता के लिए बहुत कुछ है है फगली कही कि ह अब ही तक अपने पीता से नाराज है वहon अपने पीता से नाराज है लक्षमी कोई भी तो नहीच और सक्तोन ये वासू कीयोत कना अपने पारू के नीज़े आई है खृरीद तो है कहाए серьез रास हरी के लेकित ये जो है दिल रखने के लिए लिख दिया होगा वो क्या राजी खुशिफ होगी बड़ी कुछ ठोक बजा के दिया था वो तो आठाठा सुरू रही है मासे खाबार को से खाबार गासे खाबार गासे खाबार गासे गन पगदी यह कैसे हो सकता है नहीं हो सकता नहीं हो सकता अरे हम कहते हैं नहीं हो सकता नहीं हो सकता का नहीं हो सकता अरे वही मामी जो हम कह रहे तू भी कह नहीं हो सकता हाई नहीं हो सकता हम का कह रहे कहनें म Mi इतंट है जब तो कर hai Bakker करे हैं कि तूभी कर तो दो सकत है के तो लोगा माम thôi एक्तम गलब ये नहीं होई सकत, मामा मूरक नहीं होई सकत, अरे क्या वक्वास लगा रखा है, वक्वास नहीं मामा, ये एक्तम सोलाने पक्की बात है ठका ठक, अरे क्या पक्की बात है ठका ठक, मामा, जैसे संकर भाया का मौर नहीं हो सकत, मामी का मूर नहीं हो सकत, वैसे मा आमा मुझ रखना ही होई सकत भारुक जानदिवा स्कूल में पढ़ने के लिए कितने बच्चे हैं? चालीस अच्छा दिन बदिन बच्चों को पढ़ने का शौक बढ़ता जा रहा है अब तो आत्पास के गाउं के बच्चे भी आने लगें यह तो बहुत अच्छा बात है अरे यह क्या है? चाल इसे चोदरे के घर लोटाओ मैं ना ना करती रही फिर भी चोदराइन इसे रख कर भाग गई कहती थी मैं अपने बच्चों को मुफ्तने नहीं पढ़ाओंगी अर फिर तुम लोटाने को क्यों कह रही हो? हम मांगे थोड़ी गए है कोई अपनी खुशी से रख जाए तो रख जाए नहीं, मैं एक दाना भी नहीं रखूँगी हमने विद्यादान के लिए स्कूल खुला है अपना घर चलाने के लिए नहीं तुम्हारे जेवर बेच कर काफी दिन धनवान बना रहा अब बैग में सिर्फ 30 रुपे और 10 नहीं पैसे है नहीं 32 रुपे 30 पैसे इससे तुम कितने दिन घर चलाओगी? अनाज अफीस की सुरत में कुछ न कुछ तामदनी का जरिया होना चाहिए आमदनी का जरिया पास ही है कहीं दूर नहीं थोड़ी से मेहनत की जरूरत है तो कर लेंगे मैं समझा नहीं साथ आखो तो सुनो घर के साथ मिली हुई कितनी का जमीन है उसमें सब्से दरकारी बोई जा सकती है फाल उगाए जा सकते है परो परो तुम तुम कितनी समझतार हो यही कहना चाहते थे न मेरी तारिफ करना है तो बातों से नहीं हातों से करो ऐसे ऐसे नहीं ऐसे मामा हम तो से गाना सुनाई तर आताले कैती ना जावा अरफ मामा तुम तनी सुझा जावा जगा नतिया हो अरु का हुआ मामा का तार तंग्री तूर आज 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 चोड़ो भी आज़ु आज बहुत फूश्य अच्छा क्या बात रहा अपनी जितनी भी बंज़ जमीन थी ना उसे खोद कर मैंने उपजाव बनातिया आज यह क्या क्रे छोड़ो चोलो में खाना परस्ती हूँ आज तुम्हे खाना तभी खाऊंगा जब तुम अपने हाथों से मुझे खाऊंगा पच्चे हो गया? पुड़ा भी तो नहीं चले अरे ठोड़ू मन्जूर है बाबा चलो मैं खिलाती हूँ अभी हाथ भी मुझे ही दूलाने पड़ेंगे इतने बड़े भापुलिया मैं भी कितनी कठोर हूँ कि तुम्हे ऐसे मेहनत के काम में लगा दिया ये भी नजाना कि तुम्हे इसके आध़त नहीं है नहीं नहीं ये तो मामूली है तोचास में ठीक हो जाएंगे अरे ये तो कुछ भी नहीं है तुम्हारे एक इशारे पर नहीं अपनी जान नी दे सकता हैसा मत को चलो मैं तेल लगा देती हूँ अपनी कमाई से लाई हुई चीज को इस तरह से तोड़ते पुड़ते तो दर्द भी होता सुसुराल की चीज तोड़ने में तुम्हे क्या दूख होगा बहुत नाज है तुम्हे अपने मैके पर क्यों क्यों अगर हमारे मैके वाले हाथ खीछले तो तुम्हारे खक्रओ सरे बाजर निला होजा हट से आगे मत बढ़ो सावित्री तुम्हारे मैके वाले देते हैं तो अपनी बेटी को इसका आहसान मैं क्यों लूँ तुम तो आहसान फरामोश हो तुम क्यों आहसान ढोने लगी घर से रिकम ले ले जाकर जुए में जो हरते हो उसमें किता तुम्हारे अपनी कमाई का रहता है माश मैके की बच्ची वरियाई मैके वो देखो पारो अपनी मेहनत कमें आख इतने प्यारे प्यारे नन्ने पोधि निकलाए है देखो देखते ही पोधि कितने बड़े हो गये है कुछी दिनों में ये फल भी देने लगेंगे देखो बारू, मैंने कहा दाना, कुछी दिनों में फला गाएगे आज में बहुत खोशू बारू, बहुत खोशू में नहीं, हम बारू, ये निम्भु का आचार, अच्छे, अब मेरी भाविश्यवानी चुछ भाविश्यवानी? पाच्छे या छे साथ मेने कंदर, तुम मेरे बच्ची की मा बनने वाले हो चलो तु, बड़े आये चोतिशे महरात, मामी ने यूही अंदाजा लगा कर कह दिया होगा, सुनकर भाविश्यवानी करने लगा हाँ, कहा तो मामी नहीं सा, लेकिन सच कहना, उनका अंदाजा घलत था या ठी? सच भी हो सकता है अरे तो तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बता है, घर में खुशी होने वाली है, और में बहार से सुनकर आ रहा हूँ तुम इसे खुशी कहते हो, और मुझे लग रहा है, हम पर बोश बढ़ने लगा अरे पगली, नाजुक से नाजुक टैनी को भी अपने फूल भारी नहीं होते है घर में बहार आने वाली है, और तुम सोच में पड़ गई? मैं तो इतना खुश हूँ कि बता नहीं सकता हूँ अब उठो, खाना खालो तुम खालो, खुशी के मारे मेरी तो भूक ही मिट गए चपारो, बच्चा साथ हट मैंने उसे पहले नहीं आसकता हाँ, अब आना बाप बनने का इतना शौक है तुमे हाँ, वो तो खिचवा कर अपनी तस्वीर देखने की जल्दी होती है कुछ ऐसी जल्दी लग रही है जा कहा रही हो आज मेरी आत्मा इतनी फैलती जा रही है कि मुझे याँ घुटन सी मैसूस हो रही है सुहान शा, जील के किनादे जाकर बैठोंगा मेरे बगार चैन से बैठ सकोगी मुझे विश्वास है मैं बे चैन हुआ तो मेरे चैन बनकर तूँ बहें चाहिए होगी मेरे चैन से बत्मा प्रब्स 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 झाल ये गीत कौन मेरे मन मधबन में गा रहा ये गीत कौन मेरे मन मधबन में गा रहा मेरे सोए गाओं को मीथे मीथे सुरते जगा रहा ये गीत कौन मेरे मन मधबन में गा रहा ये गीत कौन मेरे सोए गाओं को मीथे मीथे सुरते जगा रहा ये गीत कौन राच की बेला मैं था अकेला चुक्ते से ये कौन आया साथ की बेला मैं था अकेला चुक्ते से ये कौन आया तुरत अभी क्या रह सकती है आया से अपनी च्छाया फल्गों में जुं बस दी है कोई उन्हें जुं बुला रहा ये गीत कौन मेरे मन मदबन में गा रहा ये गीत कौन बेगा है मौसम मिलते हैं हम तुम बेगी हवाए गाती है बेगा है मौसम मिलते हैं हम तुम बेगी हवाए गाती है पेडों तिलिपदी अमन ताने दे हमें शरवादी ये जाने केती खुश भूडी जो दिल में ने शाथा चा रहा ये गीत कौन मेरे मन मधबन में गा रहा ये गीत कौन में जोती तीप में मोती तेरा मेरा मेल ये ही पागर में शरिता नहरों में जोती तीप में मोती तेरा मेरा मेल ये ही तागर में शरिता नहरों में कभिता प्यार का पावन थे ये ही भरके अपनी बाहों में मुझे कोई चुदा चुदा रहा ये ही कौन मेरे मन मधबन में गा रहा मेरे दोए चानों को मिठे मिठे तुर से चबा रहा ये गीता ये गीता अरे सुखी क्यों करती हो दुखी आजाओ हाई राभ क्यों गपणने इते चक बाटने क्यों अरे गावं को निधा बातने के रिये क्या मिठे र हेम सीमनी का बातना क्या उम्रुकुर से बटना और जब आङगे दुख करी जब चाउथ जब चोथि और रज आगी तब योजना है दो तिन बच्चे और बस तुमने तीन अवरत करके बस कर लिया चुलो अच्छा किया हाँ सुखी हमने सोचा पहले घड़ी-घड़ी शादी करने के जंजे से चुटकारा कर ले उसके बाद आराम से बच्चा पैदा करने के बारे में सोचेंगे क्या खाद है क्या खाद सोचोगे जब योजना कराली है तो आस्मान से तकेंगे क्या अरे पगली योजना कराली नहीं योजना की है और वो भी सिर्फ और अवरत के लिए अब तो तुम अकेली रहोगी हतो ना ऐसा मज़ा मुझे अच्छा नहीं दखता लो इस मज़ा की कौन सी बात है और इसी योजना के लिए तो मैंने इमली और मिट्टी लाके रखी है जरूर है तो तो डूलना ना पड़े तुम्हारी तो वही मिसाल है सूतने का बाद जुलाओं से मतकवल हम अव्रत मरद नहीं है क्या हम जवाद नहीं है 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 ना ये गदा का से कातरा है है मामा चादरी काका कह रहे थे जो बुढ़ा फूसट जबान चोगरी को दुलहन बला के घर में ले आता है ना वो उसके दिन रात खुसामत में लगा रहता है ये ठीक है ना अए थाख धजब दू झटगा थाख.. थाख थाख फाख ठैस्ट हम भूल गया थी। एछ आच्छा जाते हैं फटा फट दक्ष्मी लक्ष्मी तुम्हारी सावितीी के मांगें से तुम्हें दंगा गया क्यों?.. क्या हुआ .. लो पड़ो माबाप जन्द के साथी होते है, कर्म के नहीं पैसे भेजो, पैसे भेजो, पैसे भेजो बाप का घरी तक साथ समझे आशमे आफिश लड़की है ना पच्चे देइभाल करना छोड़ दे तो लड़किया माबाप की तरफ ही देखती है ठीक है लेकिन लेकिन अपने और भी तो बच्चे है, प्रताफ है, कामनी है, पारो है, वो तो माने नहीं बनी बैठी है, उसे किसी चीज़ का लोग ले, बच्चे, माँ, दीदी अपना शान जदाने के लिए खाव खाव में परिशान करती रहती है, प्रताफ, तु भी अपने बाप की बोल की बोलने लगा, मा, बेटा, चार दिन के बाद रक्षा बंधन है, सावित्री और पारो के घर चले जाना, सावित्री के यहां तो चला जाओंगा, मा, लेकिन पारो के यहां नहीं जाओंगा, क्यों, इसलिए, कि वो गरीब है, नहीं, मा, ऐसी बात में, मुझे उससे टर ल वो आस लगा है, बैठी रहेगी, अच्छा मा, तो फिर चली क्यों है, अभी तो काफी रात बाक्ती है, अभी तक जाग रही है तो, मेरे जागने न जागने से क्या होता है, मेरे किसमद तो सो रही है, बहुत खराब है तुम्हारी किसमद, मेरे किसमद खराब ना होती, तो क्यो अम औरत के जजबात को चखली और क्लब की भेट चड़ाती? क्यो मेरे जिंदगी तबारते, तुम्हे ऐसे ही करना था, तुम उससे शादी क्योंकी? इस सवाल तो तुम्हें अपने माबाप से करना चाहिए, जिन्हों तुम्हें मेरे से थोप हैं तो क्या मैं जबरदसी तुम्हारी मर्जी की खिलाब तुम्हारे सार थोपे गए हूँ बिल्कुल, कोई व्यवपारी अगर अपना खोटा माल पॉलिश करके किसी ग्रहत को दे दे तो उसे सर थोपने ही कहते है कौम सी खोटा है मुझ में, आवारा हूँ, बच चलो हूँ, बच सुरत हूँ, आखर क्या हूँ मैं अपने को बड़ा जदाने के लिए जुआ खेलता है, रंडी के कोटे बजाता है, और सुकून के लिए शराप लिए अगर मेरी वज़े से तुम्हारा सुक्शन खत्म हो रहा है, तो मुझे छोड़ क्यों निल देते है बड़ी दुकान से खईदावा माल वापिस करना बहुत मुझके लिए कोशिश तो करगाओं के नीन आ जाए और ये कबख भी तुम्हारे सहारे के बगार मेरे पास भटकने का नाम ही नहीं ले थी अच्छा अच्छा मत करना तो कोई तुम से सिख्या मैं सच करणा पाओं तुम्हारे मुझके इतना मश्बूर कर दिया है कि जब तब तुम्हे थटक्या आना दो मुझके नीज नहीं आती कोई तो लोरी पी सुना तु तो जब सुनने वाल आयजा तुखोगी सुनाने लगोगा चुनो तुम्हारे पाओं ये तुम्हारे मुझके ये थे पाओं ये रख्शा पनना है ना? ये रख्षा पनना है ना? एक राख्य लेके आना? क्या? प्रताबाने माला है? हाँ मुझरूर आएगा तुम्हें कितनी भूली हो पागा राखी भूलना मत नहीं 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 कौदो में लिखके देगा दोर से दावागा मालकिन के पच्चे इधर तौा क्या मलगी? चल इसे साथ कर शारादीम बाई के तरह बितारे कागा काम के लिए तुम मुर्दा हो जाता है और जबान चलाने में एक बात तीछे नहीं छोड़ता अलहू क्या करता? सुनाई नहीं देता? जा दर्वादा खोल दे दे परताब तू? खुश रहो घर पर सब ठीक है न? वहाँ पर तू सब थेक है बर तुम अपने कहो किस पर बिगड रही थी? अपनी किसमत पर बिगड रही थी तुम्हारा दिमाग तू खराब नहीं हुआ दीदी छोटी-छोटी बात भी बिगड़ती रहती हो अब तक तू दिमाग खराब नहीं हुआ है लेकिन यही हलत रही तुम्हें बहुत जल पागल हो जाओंगे फिर यहां रहने से क्या फाइदा? चलो घर चले अब मैने भी यही सोच लिया है मैं यहां नहीं रहूंगे चीजाजी कहा है? होंगे किसी कलब या कोठे पर? जहां उनका दिल बहलता है? अपनी गरज बेरे पिछे पिछे आए हमरे गरज जुल्मी छुप छुप जाएर मैं तो बाज आई रे से या तेरे प्यारे मैं तो बाज आई रे से या तेरे प्यारे अपनी हुमर जी तो दिने से लगाए हमरे गरज जी तो नसरे चुराएर मैं तो बाज आई रे से या तेरे प्यारे मैं तो बाज आई रे से या तेरे प्यारे इस रात है रंगीली मस्ताना मदुर समा है प्यार का है मौसम मुखबत भी जवा है आक में शरम है और दिल में छुटा भरम है इत में एसरगम और घुंगरो की चुंचुं है पैसे में बैठे हूँ मुखडा चुपाए पल की उठाए कभी पल के गिराएर मैं तो बाज आएरे से न तेरे प्यार से मैं तो बाज आएरे से न तेरे प्यार से हम तो है जी नाचा और तुम भूए तो प्यार से नाचा और तुम भूए न तेरे तो पाज़ाने प्यार से ने नाचाए बड़े से आने, जास जगा हो तो पिये, हम हाँ खोके पे माने चुप चुप के मिलने के, अब करना नहीं बहाने तरकों सहलाएंगे, तुम सोजाना ते खाने बातो ही बातो से, हम को दिछाए रातों के पल हमने क्यों ही गवायर मैं तो बात आई रे सैया तेरे प्यार से अपनी गरत बेरी पिछे पिछे आए हमरे गरत जुर्मी चुप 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 जाए मैं तो आज आई रे सैया तेरे प्यार से मैं तो बात आई रे सैया तेरे प्यार से अरे सवरे सवरे अपने घर के सामने तांगा क्यों ख़ड़ा है? अरे पृताब तुम कब आए? नहीं, अभी जा रहे हैं जा रहे हैं? अरे भाई बहन में जगड़ा हो गया क्या? दखह पृता, तुम तो अपनी बहन को जानते हों, वो तुमारी बहन है यह सब सामान उत्वा लू, मैं पुनिया को बलाता हूँ पुनिया, यह सब सामान उतार ले सामान उतारने के लिए मैं ही चड़ाय गया ये लो, समाल लो अपना घर, मैं चली कहाँ, माईक के हाँ तुमको जानने से रोका किसली च्ब तुम उपना दिल बहलाने के लिए रास राद पर घर से गाइप रहते हो तो मैं भी अपना दिल बहलाने के लिए मैं के जा रही हूँ तो जाओ ना जब ओरत के दिमाग में मायक के भूस वार रहता है तो घर व्रेस्ति नहीं देख सकताई, गो तुम अपनी गल्ती मानने वाले कब हो, दुसरों के सर इल्जान डालते रहोगे दी दी अब चलोगी भी यह यह जाड़ा करते रहोगी चलती हूँ भाईया, अच्छा, मैं जा रही हूँ अब आते डाल का भाव मालूप पड़ेगा तब देखा जाएगा चलोपर ताप चलोपर ताप अरे बाबुजी आवा हमार समारी में बैठा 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 अरे हमाई हाथ पेर में बहुत ताइकत है तब फिर जावा ए बाबुजी हमार समा बैठा हमेर बास पैसे ने बाबुजी तफिर जावा कहा जाएका है बाबुजी सीतापूर सीतापूर किन के यहां जाएका है शं अब भुट्टे बेचत है अशेत भया इज़ेखा कौन आवा है जाए माखन इज़ेखा कौन आवा है अले आप और भुट्टे चक्षंकरी भुट्टे बेच रहा है तो पारो का क्या हाल होगा हमें कौन पुछेगा वहाँ चलो प्रतप वापत चले लेकिन चलो भी सुनी तो तो प्रत प्रत अशे प्रत जाए में कौन आप वहा है कर दो. प्रताप आकर लोट गया क्या? कल से तुम्हे प्रताप की सेवा कुछ सूजी नहीं रहा प्रताप आये था ना? बेहन का प्यार सखीम स्कुलाया लेकिन लेकिन बेहन के पती की हालत सुनकर प्यार दुख्या और शर्म सारी यहां तक उपर आई कि उसने तुम से मिलना भी गावाना नकिया प्रताप आज अंतुख से मेरा कलेजा फटा जा रहा है भाई और बेहन के बीच महीं दिवाबन दुख्या प्रताप अपनों से मिलने की तड़प कब तक दबाओगी खुन खुन ही होता है पारो पानी नहीं होता मेरे ले तुम क्यों दुख्य हो रहे हो सच के ना पारो प्रताप के लोटने का तुमें कोई दुख नहीं हो हुआ है मदर इस दुख के ला प्रताप से नहीं भगवान से भगवान जा हाँ मेरे संजों तुम संग लिखी थे तो दौलत मन खरानन में मेरे जिनम क्यों लिख दी आज अगर मेरे भई मेरे जैसा होता तो पहन के कई बेसे उसे शर्म दुनाते दुनाते इसलिए मैं मक्खन को मना कर रहा था हाँ मैं तो भूली जा है तुम्हें तो हर वक्त खुश रहना चाहिए हाँ वनना हमारे प्यार का फूल मूर जा जाएगा तुम्हें अपने आपको कोशते रहें तो मैं कैसे खुश रह सकते हूँ किसी ने सचकार देवकूफों के सर पर सिंग नहीं होते इतनी सुशील समझदार पत्मी मुझे मिली है और मैं अपना आपको कोश में बढ़ गा पहचानने में गलती की होगी मा प्रत्ता पहचानने में गलती कर सकता है लेकिन मेरी आँखे दोखा नहीं खा सकती मुझे भी कहते हुए ला जाती है पेचार अब भुटे बेज रहा था देखकर तो मुझे शरम आ गई मा और मैं रास्ते भर रोती रही जब शंकर का यह हाल है मा तो नचाने पारों का क्या हाल होगा भूखे पेटी सोजाना पड़ता होगा पेचारी को तो फिर तू उतर क्यों नहीं गया दीदी जो मेरे साथ थी तो यह क्यों नहीं कहता घरीबी के बीच अमेरी की लिवार आ गई थी मा बेटी यह मा के दिल से पूछ उस पर क्या गुजर रही है प्रताप तुझे तो सोचना चाहिए था अमीरों की घर तो सभी जाते है गरीब बहन के घर भी जाकर देखता प्यार की बरसा कर देती मगर जहां खाने को नहों मा वो राखी कहां से बांदी जाके तो देखता वो तेरे लिए क्या नहीं करती अगर कुछ नहीं होता तो आचल कोई भाड़कर राखी मान देती सुनी कल राखी लाना भूल गए थे लाया तो था लेकिन मक्थन की बाते सुनकर मैना वही भीट दी मैं अभी लेकरा दूँ मैं अभी लेकरा दूँ मिलेगी और ऐसी वैसी राके से मैं भाया की शान क्यों मिटा हूँ बहन का रिष्टा भी एक अजीब रिष्टा मारू पारो, क्या हुआ? पारो, क्या हुआ? पारो अरे माकान, माकान, माकान काई है गला भाड़ा थै मामी आई, हम ते यहां लेटे थे कहो का का मैं बोलो उने शंकर भाया को देखा आई, शंकर भाया या तो खेतन मा होई या फिर सकूल मा तुछल्दी से शंकर भाया को बना वहों के पेट में बहुत दर्द हो रहा है पेट में दर्द? ए मामी, ए मामी जरह हमका बता यह पेट यह दर्द कहा होता है अरे वह बुद्धो, बच्चा होने वाला है बच्चा बच्चा? ए मामी, हमका बच्चा दिखाई हमका बच्चा दिख रही है हुआ नहीं होने वाला है पेट में बहुत दर्द हो रहा है तुम जर्दी से शंकर भाया को बुला अभी बुलाई थे, अभी बुलाई थे अभी बुलाई थे, अभी बुलाई थे अभी बुलाई थे अभी बुलाई थे अभी बुलाई थे बोलो मामी बुला रही है ओ संकर भाया अरे ओ संकर भाया ओ संकर भाया ओ संकर भाया ओ संकर भाया अरे संकर न ही यह भी मसे मज से कर दो करा हम गद्यान है संकर भाव से आ लगा यह बहुत भाय मामेकों sanct हर भाव यह हर कि यह दर्द है बच्छा हुने वाला से बच्छा और मामी Lite 59 को आहीं मामा का है? मामा का नहीं, तुमको बुलाया है मुझे? जल्दी चला, शंकर भाया इलो, चला चला, चला बच्चा पेट में दर्द मामी अरे मामी? शंकर भाया आप आये, जल्दी से खर जाईए बच्चा वह क्या बात करें हो? यह तु क्या बख्वास करागा? मामी, पेट में, दर्द अरे बुद्दू, बच्चा मुझे नहीं हुआ उताब क्या हुआ, बहु को सच? हाँ, अब जल्दी से घर जाईए अरे ममारा को ठंकर भी जाईए भारो, भारो, कैसी हो तो? हाँ, अब अच्छी हूँ मेरी तो जान ही निकल गई थी क्यों? इसमें डर्दनी की क्या बात है? नहीं, वैसे तो डर्दनी की कोई बात नहीं थी लेकिन अरे हाँ, बेटा है या बेटी? बेटा अरे वावा वाव बेटे बिलकुल इतनी मा की शकल लेकिया है वैसे ही नाग, वैसे ही कान, वैसे ही आखे, वैसे ही माथा, वैसे ही गाल अरे, इसके होन तो बिलकुल तुम्हारे जैसे है पपिलो चलो होटो बच्चे की परबशी के लड़का हुआ है दिम्मेदारियां और बढ़ गए हैं ठंदी अहां क्यों बढ़ते हो खुशी के बात ही दो दिन के फुर्तत हो तो नवाते को देखाते हैं और इसी बहाने बीटी से मुलाकात हो जाते हैं भी न? देखो रश्मी तुम खुद ही चली जाओ मुझे वक्त है सारा कारोबार पड़ा है जाइदात के चक्र है फिर भी वक्त निकाल लो अगर हमें मुझे फिर ले तो वो बिचारे किस की तरब देखेगी और नवासे का मुझे देखना तो भागे की बात है फैर मैं इनसे बातों को तो नहीं मानता लेकिन पुशिश करते हैं मुझे याद क्या लेक्ते जी पारो, यह मुझे की तोकल पहना कर देख लो, छोटी बड़ी हो तो ठीक कर दू मुझा अभी सोया ठीक हो, यह पालना कहा चाया तुमारे माइक के से नहीं यह कहीं से ले आया है वही तुम्हे सोच रही थी, अगर तुम्हारे मायके से आता, तुचांदी से मड़ा हुआ नहोता। तुमने सुना नहीं, समझता लोग तमाचा भी मारते हैं, तुम मुह देखकर, क्या मतलब? खुश नहीं, तुम मुन्ने के लिए टूपी लिया आई, इनके एक दोस्त में फ्रॉक का टुकरा भेज़ दिया, मुन्ने को और क्या चाहिए? मेरे वही अपने है, जो मेरे मुन्ने को अपना समझे एक बात पूछो, तुमारे मा सगे है या सब्रॉक, अगर सगे होगी तो बच्चा होने के ख़बर सुनकर तुमारे मुन्ने को देखने ऊट कर आपोछ दे मा बश्कुर होगी, जो नहीं आई, वरना मा की ममता पर मुझे दवरा भी शक लिए उसे कितनी खुशी हुई होगी, मैं जानती हूँ माँ बनकर मुझे पूरा अनुभ होगा, कि मा का दिर क्या होता तुमने आप क्यों भरने पारो, मैंने भी खाऊँ खा तुमारे मा के बाद शेली मामी, जब से मुन्ना हुआ है मा इतनी ही याद आ रही है, कि मैं छून रही थी किसे बताओ मैं इसे कुछ कहते हुए दर लगता है, कि कहीं अपने आप को कोशने न लगी मा की बात शेल के तुमने अच्छा दिया मामी मेरे आंसों निकल बड़े और दिल हरका हो गया दिल को दिल से रा होती है पारो, तुम इतना याद करती हो तो तुम्हारे मा आन इकलेगी किसी दे अच्छा, हाँ, मैं चलू अच्छा, हम चुपका एक रहा हम काम भी करता गात भी है भाई, गाना सुनो अरा भया, काम करा, मत आराम करो अ मामा! झाल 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 तु जानता है, कववा क्यों बोल रहा है, मगर तू तो अभी बच्चा है, भला तू क्या जाने, जब कोई महमान आने वला होता है तू ये कववा उसके आने की खबर देता है, शायद तुझे भी कोई देखने के लिए आ रहा है, मगर मैं भी कैसी पागल हूँ, भला कौन आ आ दारिया, आ निंदिया नंधी से आखों में आरे आनिंदिया, आ जारे या, आ निंदिया नंधी से आखों में आरे आनिंदिया, चुप के से आ, चोरी से आ नंधी से आखों में आरे आनिंदिया, आरे आनिंदिया, आरे आनिंदिया कि पागल हैं जारे आनिंद के लागलँ से आखों में आरे आनिंदिया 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 जो उनल चुप के आरे आनिदिया तो निखा पलना तो लाई नहीं का प्रिशम के डोरे सह मैं सांगी का कोई है दुनिया, कोई है दुनिया सिसारों के तने मेरी पुटिया में मेरा धीप जने अब ना जगा, अब ना जगा नंधी पे आखों में आरे आनी दिया आरे आनी दिया, आरे आनी दिया तो या है गरच तो यह घर कोई ना सुने हमारे बतिया मुन्ना मोरा जागे आधी आधी रचिया अब तो सुना अब तो सुना नंजी आखो में आरी आंदिया माजारिया आण इंदिया नंती आखो में आरियांदिया आरियांदिया, आरियांदिया आरियांदिया, आरियांदिया तीजोरा विकार्णा कहा है? वो जाल करें साथ it? मेरा लोग, चांद है नए नए बीटे उतना चाही है ? मेरा प्यारा नए नए बेटे , नोचीअ नोचीआ तक भी चिल्टा औरा प्रहा है आ, नहीं नहीं बिटे, नहीं रोते हैं देखिए, कितना प्यारा, कितना सुन्दर है अपनी, वारो का मुन्ना, लिए प्रताप ने समझदारी से एक काम दिया, जो स्टेशन से लोड़ते है अपनों कुन्दर कोई पढ़वा देखकर, इसे अच्छा लगता है इसे देखने आये थे, उसे तो देख लीजिए, चलिए वारो तुम इंके खाने का प्रवन करो, मैं ताजा पानी लेकर आता हूँ नहीं, बेटी के घर का खाना अधरम की बात है तो फिर कहां खाएंगे पताजी, यहां तो कोई होटल भी नहीं है तुम इसकी चिंता मत करो, हम स्टेशन पे एक हापी क्या आएंगे कल सवेरे जल्दी चले जाएंगे आपका आशेवादी बहुत है पिताएगी, रुपे लेकर मुना क्या करेगा तुम्हारे काम आजाएंगे और तुम्हे अपने लिए खर्श करते हुए ला जाती हो तो पारों के लिए एक साड़ी खरीच देना आप भियाद करते हैं, हमें चुपना शुखा देता है दामाज का अपमान करना नहीं मुझे जरा भी बुरा नहीं लगा माजी मेरे बुजर्ग हैं, कुछ भी कह सकते हैं पारों का बिस्तर लगा दो, सफर में ठकावत होगी होगी, थोड़ा आराम कर लेए पारों का वाहता है पारों करते हैं उड़ जाओ बैटी, मैं बताती है आप क्यों बनाएंगे? आप चले आराम कऱें पारो का अपने हाथ ठीक लाए ऐसे लिजता है जैसे एक यूग बिच्टिया आज आई हूँ तो अपने मन का टाउप पुरा कर रो खना हूँ मा आज में इतना खाऊंगी इतना खाऊंगी के कहीं से मुझे तुमारे लिए चूरन लाना पड़ा आप अएटा तो आज पार ले जाना पार हाँ जाँ आप माझा पड़ाना तो अच्छा पेटा आज आख आखिँ मुन्य के काल पर हमेज़ा काला दिका लगा दिया कर। बच्चे को नजर नहीं लगते। अच्छा मा, फुल लगा दिया करूंजी। मैं दुम से आखरी बार कहूंगा पारू। मारे साथ से लेकिना। मैं आपको कैसे विश्वास दिला हूँ, पिताजी। यहां मैं एतनी सुखी हूँ, कि दिन कैसे विश्वास जाते ही, मुझे पता भी नुच चलता हूँ। हाँ, तुम तो यही कहो भी। अपनी तकदीर अपने हादों से बिगाड़ कर, हार थोड़ी मालोगे। मैंने देख लिया है। फारो और शंपर दोनों आपस में बहुत खुश है। आप खामखा दुखी होते हैं। मैं क्यों दुखी होने लगा। अपनी मनमानी करने वाली संतान की दुर्दशा देखकर, एक भाप की तक खुश होता है। यह तुम क्या जानो। मुझे तुम्दर्दी इस मासून से है। जो अमीरी की गोड में पल सकता था। लेकिन अपनी माबाप की जित के वज़े से वो गरीबी में पलेगा, मुफ्रिसी में पलेगा। तुम्हे इसकी भुशने का कोई ख्यान नहीं। क्या तुम इसके लिए भी इस नर्ख को नहीं जोना चाते। आप इस घर को नर्ख कहते हैं, पिताजी। मैं तो इसे सुख और शांती का आश्रम मानती हूँ। मेरे मुलने का इससे अच्छा सुभा के क्या होगा, कि वो अपने पुर्खों की धर्ती और स्तान पर परवान चारे। तो यहीं पड़ी रहू। मैंने भूर की जो तुम चलने को खा। मैंने गलती की जो तुम्हारी हाँ चला है। आज तुम्हाय मेरा कोई रिष्टा नहीं। नहीं नहीं। कोच्छन से जिद की जाती है क्या अपने खून से क्या हार येत। तु यही समझे लो के मेरा खून से बेद हो गया। मैंने जड़की के दुख सुक्रे। अब मुझे कोई वास्ता नहीं रहा। गारी आगए है पिताजी। चलो रख्षमी। मुझे के सोचकर यह लाई पिते उनकी नराज की मिठ जाएगी। मामी हो! मामी! आती हो बाबा, आती हो! नहीं आती हो! क्ली नोगा मिठना की नगा है जब है का मेता थी। तर के वीशादी जोचानी स मुद्धना सम89 मामी जोचानी माम जोची। पारू, तुम्हाई बहन की शादी है, नवेद आया, मेरी तो बहन है, पर तुम्हारी भी तो कोई है, शाय के नहीं, लेकिन सुथ मेरे ही समझने से क्या फैदा, वो लोग को हमें गहर समझते हैं, इसलिए तो गहरों की तरद सुष्मन तरह नहीं वेजा है, देखो, मा ने अ बेटी, मुझे बलाया है, चलोगे ना, तुम चलने के वारे में सोच रही हूँ, ठाच्यब है, अभी तक दिल नहीं भरा अपने लोगों से, अपनों से भी कभी दिन भराया, कुछ भी क्यों लोग, अपने माबाप है, चार साल होगे, किसी की सूरत न देखे, न अपनी द खाजी, शादी का मुका है, सब है अपने पराये आएंगे, मुनाकाट हो जाएगी, चलते तो अच्छा था देखो पारो, अगर जाना ही है, तो तुम खुछ चली जाओ, मुझे मजबूर मत करो, क्योंकि वहां किसी को मेरी परवा तो है नहीं, जो में जाकर अपना मान बढ़ाओ, और सच पूछो तो तुम्हें भी नहीं जाना चाहिए, चोटी पहन की शादी पर नगे, तुनों खासेंगे नहीं, करने क्यों नहीं कहेंगे? करने का अगर खैल है, तो जो तुम्हें देना है, वो यहां से भी बेज सकती हो, तिर्फ इसक लिए वाना जाकर बेज सत होना यह कहां कि तुमने? माबाप के घज जाकर बेज सत होने का सवाल ही नहीं पैदा होता, ऐसे ही माबाप क्यों नहीं हो, लेकिन वो कभी नहीं चाहेंगे, कि बेटी दामाद के हाद तक हो, या बेज सती हो? जो बाप बेटी के घर आकर जलील करने में कसर न करें, वो बला अपने घर के लियास करेगा? यहाँ पिताजी ने जो कुछ भी कहा, जलील करने के लिए हर्गिस नहीं कहा, बल्किए अपनी बेटी के आराम और तकलीप के खयाल से कहा, उस पर भी तो हमने उन्हें मूबर के जवाब दिया, और उनकी भावना की ज़रा भी परवाना की, हमने तो आप ही उनकी प्यार को आप ही थुक्राया सै, और अब उसी थुक्राय होए प्यार को तुम फिसे गले लगाना चाहती हो, इसलिए की दुनिया में सब कुछ मिल सकता है, माबाप का प्यार नहीं मिल सकता, और जिसके माबाप ही नहीं, उसपर क्या खजलती होती है, उसे मजबुरां सबर करना पड इसा क्यों कर रहे हो, अभी तु मेरे मापाप बिंदा है अगर तुम नहीं जाते हैं, तुम यह भी नहीं जाओगा मैं पुरां सब्रकराओगा मारू दुख जाता है, माने इतने हाइमाना से लिखा चलिए, इसी बहाने दिल के मान दुख जाएंगे रीखिने से किस मजे को अपजी मा क्यों रो रही है अपने माबाप को याद तर तुम अपने माबाप को नहीं याद पर तक है बेटे, मेरी न मा है न बाप और मा के है मावी है बाप भी है तो भी रोटी किन माई कर निकाली को नहीं जाती मावाप के पासे तुम चाहते हो तुमारी मापने मावाप के पास जाए हाँ लो भाई, बड़े साफम ने अजयासत दे दी चलो कर लो तैयारी देखा मुन्य, तुमारी मावी तक रूठी हुई है क्यों नहों आखिर अपने मावाप के पास जा रही है अब तो यह हम दुनों को घास भी नहीं डालेगी प्रेदर सामा उतार ला यह सब क्या है? क्यों कामने के शादी में नहीं जाना है क्या है? मकर यह सब आया कहां से? साविस्त्री, तुम्हे तो मालूम अपना सब दिखावा ही दिखावा है पुराने चौक का मकान बेच कर यह सब सामान तुम्हारे लिए लेके आया हूँ इतनी सारी चीज़े क्यों? हाँ, और देखो, यह तुम्हारे लिए नत लेके आया हूँ हाँ, और मेरे लिए? हाँ, हाँ, क्या किमत होगी? किमत न पूछो, जरा पहन के दिखा दो, बहुत किंदी है, जरा सारे मेर्माल है, मगर मेरे आपसे तु दर्वाजे पर ही लगे हुए थी, कि तु कब आएगे? मा, अधिर, चल्जी से तयार हो जा, मंदिर जाना है, तर्व, ले, अपनी जिम्मेदारी समा को इसने देर होगे दिदी और अभी तब तुम तयार नहीं, मैं तो कब से नायार थी? तुप्यू चला, लेकिन तुम? मैं तो एक दब कयार हूँ दिदी, छी, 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 इन साधे कपड़ों में हंदान के इज़त का तमशा दिखाना है क्या? लोग, इसे पहन लो, रहने दो दिदी, दूसरों के कीमती कपड़े पहने से मेरी गरे भी नहीं छुप सकी क्या? यही पहन कर तुम गई, तो महमानों के सामने क्या इज़त रही? साधे कपड़ों से इज़त नहीं आंकी जाती दी थी, अगर तुमारी शान में कोई फरक आता हो, तो मैं चार कदम दूर रहूँगी और अगर कोई पूछे, तो कह देना, घर की नोका नहीं पूछे कपड़े पहने को दे रही थी, पुर्रा दिखना करते लिगी, ऐसे तो कोई पूछे का भी नहीं, मगरूर कहीं कि क्या है? तुम अपने घरवालों के चक्कर में पड़ी रहोगी कि मेरी इज़त कभी कुछ शाल करोगी? आखिर हुआ क्या? आखिर हुआ क्या? वो बुस्ते बेचने वाला हमेशा मेरी बगल में आकर बैठ जाता मैं उसके साथ खाना नहीं खाऊंगा, समझे? अच्छा अच्छा क्या है बेता? मा शुना तुमने क्या? नाना जी क्योने पर छोट गए क्यों? कहते हैं क्यों वो शंकर के साथ खाना नहीं खाएंगे वो दो कॉरी का आदमी देरे से बोल वाटा वो कहते हैं तुमान के बद्ध में उनके साथ खड़े नहीं रहेंगे अच्छा कुछा, हम देख रहेते अब क्या तो मैं भी यही सोच रही हूँ कुछने कुछ तो कर नहीं होगा ऐसा क्यों न करें? क्या? शंकर और बार्वती को मा बाद ले दे जैसे आप लोगों की मरसी तो फिर बार्वती को चीश समझाते ना मा ठीक है, मा ठीक है, ठीक है, ठीक है ठीक है, क्या ठीक है मा? कुछ नहीं, कुछ नहीं मा तुमसे चुपा रही है नहीं बेटी तुमसे क्या चुपाँ? नहीं, मा तुम जरूर कुछ चुपा रही है अगर क्या बात है, तुम्हें मेरे बात भरू, भरू भरू तेरा और शंकर का माज हम पास में करेंगे है नहीं करेंगे मा मेरे तुमस का हो गए मा खाँ में तब से बुख रही हूँ क्या हुआ तुम्हें अरे नाथ खो गए और क्या हुआ मा, जल्दी चलो, दीदी ने पूरी हवेली सर पर उठा रखी है, क्या पता? जलो, मैं देखती हूँ, कही आर्थ नहीं भूलाई दीदी, नहीं कामी नी, मुझा अच्छी तरह से ख्याल है, बेटे, कहा रखी थे? यही थिमा, फिर जाएगी कहा, यही कही होगे, अच्छी तरह से जुड़ ले, होते तुना मिस्ते, मैं तुना मिस्ते, मैं अंदर मिल जाएगी, मिल जाएगी, मिल जाएगी, तुम तो खामगा के दुपर ले से रही हूँ, तो कह किसी ने चुडा ले? जबन न खुलो भाया, तुदेख डाले, सिरिफ पारो कार। जाएगी, लो देखो, अच्छी तरह देखो, है इसमें तुमारी ना, मुझ पर ही शक है न, इस शादे में सबसे गरिब मैं ही हूँ, अगर जोड़ी करने का खाया ला सकता है, तो मुझ को, इसलिए अच्छी तरह देख लो, ताकि शक कोई शाईशे न रहे, अगर इस तर तो संद हूँ, तु पुलिस को बला कर पकडवादू, भारा भारा यह क्या? क्या बात है बेटी? जा रही हूँ पिताजी कहा? अपने घर, अपने उस छोपड़े में, जहाँ आपना कोई अपमान करने वाला नहीं लेकर क्या हुआ? यह ना आपको पुछना चाहिए, ना मुझे पताना चाहिए यहां के हर बार, हर एक को अच्छे तरह मालूम है पारो, पिताजी, पारो मेरी बात का बुरा माल रही है बस? पगली कहीच, बड़ी बहन की बात को कोई बुरा माल था मगर यहां तो बात चोर और सावकार की है फेश्वास को ठेस लगने के बात अब और क्या रखा है इस गर में मेरे लिए पिताजी पारो, पारो, मुझे भूल होगी, मुझे माफ कर दो, ना जा पारो, ना जा नहीं देटी, तुम मुझे पड़ी हो, कोई भूल हो गई हो, तुम मुझे माफ कर देना, बेटी इन्हें जाने दो, कलेजे पर पच्छा रख कर, हर एक को मर्मानी करने दी अब इसकी एक देत तो पुरे होने दो अब जो बेटी, बेटी, ठरजा बेटी नहीं मा, मैंने इतना पाच चुकी हूँ इदर से, कि बाव और कुछ लेनी की जरूरती नहीं रिदे बेटी दुखी मत हो मा, वीचे कुछ में पहने हुई हूँ, वो भी तो तेरी प्रिपाद है नहीं लेती है तो ना ले अगर इसका ही मान जाता ना था तो पर यहां ही क्यों थी, हम लोगों का मजाग उड़ाने तु ही रहे कर सब प्रताब कहने को, तो तूने भी कह लिए माल के जी माल के सावित्री की लथ मिल गए वो तो कब के मिल गए माल के छोटे मालिक कह रहे थे, बड़ी बिठिया के कपड़ों ही मेठी कामनी की शादी में खोईवी नथी मिल गए और अपना बड़ा पन भी रह गया मगर सावित्री, शंकर और पारो का जो अपमान हुआ उसके भरपाई नहीं हो सके और हो भी नहीं सके उन लोगों ने अपनी गरीबी में जो अपना मान रखा है वो बड़े बड़े आमिर भी नहीं रह सकते मुझे तो उनकी जिन्दगी पर रश्क होने लगा है हम जूटी शान पर मरे जाते हैं और वो अपनी सीधी साधी जिन्दगी में मज़े ले रहे और सच पुशो तो उनकी साधगी के आगे अपनी सारी तड़क फड़क मंद पड़ दे चाते वक्त पारो अदर्श की इतनी महान शक्ती मालूम होजी थी कि मैं उससे माफी मांगने पर मजबूर हो गई तुमने पारो से माफी मांगकर मेरे दिल मों जगह बनाई यह साध़ी जो तुम्हारी असली जगह है सच पारो मैं तेरा ऐसान जिंदगी पर नहीं भूलूँगी तेरी वज़े से मैंने अपनी पती को पा लिया है और मैंने अपनी जिंदगी को अब हम भी अपने आपको उसी सांचे में डालकर अपने जीवन को स्वर्ग बना लेंगे और हमारी भटकते वी सुक्षान्ति दी अपने घर वापिस आजाएगी आप तो क्लब नहीं जाओगी न मा दवा नहीं पी रही पिता जी पिला मुझे तो तेने उठो नहीं उठो नहीं उठो लो दवा पिला वैसे ही मुझ कड़वा हो रहा है कब तर क्यों ही बगएर दवा के पड़ी रहोगी लो मुझ पंतरया कुरो और दवा ना पिलाओ तरी की पच्चों जैसे जिद कर रही है जिद करके में क्या कुरूँ कौन मेरी जिद पूरी करने वाला है कमाल मैं जू हूँ बोलो क्या चाहती है सच करोगे मेरी जिद पूरी आहा कर तुदिया बोलो न प्रताब की दूलन देखना चाहती हूँ उसकी शादी में पारो और शंकर को लेआओ और उन्हें सीने से लगा लो उनका माल पाल अच्छे तरह करो ता क्यों टूटी हुए दिस इससे जुड़ जाए मेरी ये क्वाइश पूरे करोगे न करोगे न करोगे हाँ करूँगा लो दवापने हुए हुए झाल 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 प्रताब पर रहें कि ए किसका खट है? मेरी भेहन पारो का वो शादी में क्यों नहीं आई? क्या लिखती है? क्या लिखती है? खुश रोहाँ मेरे प्यारे भेया इस करीब बेहन की इछोती से भेहन का स्विकार कर लेना तुम्हारे शादी में आने की बहुत इच्छा थी लेकिन भेया कहने की माफी चाहती हूँ कि मैं करीब हो और मैं यह नहीं चाहती कि मेरी वज़े से तुम्हारी और पिताजी की शान में कोई आज आ जा जाए इसलिए मेरा न आना ही ठीक है कि तु भैया यदि मैं यहाँ हूँ फिर भी मेरी आखे और मेरा दिल तुम्हारे साथ है भगवान करे मेरी भावी रूप और गुनों में देवी हो उसे सदा सुखी रखना और एक बात का खायाल रखना प्रताप आदमी को रूप से ज़्यादा गुणों से ही प्यार करना चाहिए यदि तुम चाहते हो कि तुम्हारी पत्नी सीता बने तो तुम्हें राम बनने की कोशिश करनी पड़ेगी भगवान तुम दोनों को सदा सुखी रखे यही इस करीब बहन का आशिरवात तुम्हारी पारो कितने उचे विचार हैं हालाच से करीब होते हुए भी तुम्हें से तो वह हम से भी ज़्यादा धन्वान है और शयाद इसी वज़े से वो शादे में नहीं आई भगवान करें ऐसी बहन सब को मिले सुनिए मैं उस तेवी के तरशन करना चाहती हूँ क्या अप मुझे उनसे मिलाएंगे मैं खुद उनसे मिलना चाहता हूँ और शयाद माता जी भी इसी वज़े से परेशान है भगवान करें मा बेचे की मुलाकात हो जाए मालिक छोड़े मालिक माजी की तब के जाड़ खराब होगी मेरी दाई आंग क्यों फड़क रही है भगवान कुछ अशूर्वत नहीं होने वाला मा कुछ-ज़ी परेश्दूर्वत आंगale कुछ-परेश्दूर्ण सّ Sir तबको कुछ-परेश्दूर्दूर्वत कुछ-एवत कुछ-जदूर्ण मालिक.. …मै… क्यो, बिश्वास नहीं होता, लेकि, लेकि तुम ऐसे अचानक ऐसे चली आई मा, ख़बर दी न की, अखेली आई क्या, हाँ, अखेली, शंकर कहा है, मंदिन के तफ गए है, मगर तुने तु मुझे एकदम अचंबे में डाल दिया है मा, अच्छा चल, हाथ मुदोले, मैं खा अच्छा कर लेने दे, हाँ, साइसमा, बोल, पारो, तु प्रताब के शादी में क्यों नहीं आई, मैंने तेरा कितना इंतजार किया, अब कहीं आने जाने को मेरा दिल नहीं चाहता मा, बर अपना घर अच्छा, हम अच्छा, करीबी और स्वाबी मान दोनों का मेल कभी नहीं होता मा, ना अपनों के नस्दी चब, ना उनके उल्टी सिदी पास से चीप दा कर, आखिरा आदमी कहीं जाता है, तो आनन के लिए, सूक के लिए ना, तो सूक और आनन के यहां कोई कमी नहीं है मा, सब कुछ ठीक है बेटी लेकिन मेरे लिए तो आना था, तेरा जो अपमान हुआ था, मैं सब भर देती, तेरा मान, पान, सब कुछ करती यही मेरे आशा बाकी रहे के, मा से भी कोई मान, अपमान करता है, पारू, तो कितनी मानी है, मैं तुसरे मा भी मांगती हूँ, तेरे आगे नामन पहलती हूँ सब कुछ भूल जा बेटी, सब कुछ भूल जा, अपने दिल से गुसा निकाल दे, निकाल दिया मा, तुम आई, इतनी बात की, मुझे सब कुछ मिल गया, मा मुझे सब कुछ मिल गया, उठवेगे, देख, शंकर आ गया है क्या किस से बात ही कर रही जी? मा आई है, मा और इस वार, कहा है? आओ देखो ना, वो क्या है, कहां चरीजी, अभी तो यही थी, मा, मा समय जरू गहम हो गया है, नहीं जी, ऐसे कैसे हो सकता है, वो मेरे पास मैची थी, गले मिली थी, बाते की थी कवे क्यों ने आ रहे हैं, बेटा? किसी चीज की कमी तो ने रहे गई? शायद मा की इच्छा पूरी नहीं होई, पिताजी कौन सी इच्छा, बेटा? मेरी शादी में, सब का मान पान हुआ, पिताजी लेकिन मा की इच्छा के अनुसार, शंकर और पारो के अपमान की भर पाई नहीं हो पाई, पिताजी तिम चीक करे हो बेता, पैदो कि हम सब कुछ कर देंगे मा सुनाय तुमने, पिताजी ने क्या कहा, हम सब कुछ कर देंगे हाँ मां हम पाई जीक के अँब चाव्के उसमना ले, उसे خुशặt रखने की हमेंसा कोशिश करेंगे Haa! Diddy? Diddy? तीदी, तीदी प्रणाम, कौन सा दिन था वो? क्या समय था? मंगलवास, नात को आखरी वक्त तक होंटों पर तुमारा ही नाम था तुमसे मुलाकात हो जाते, तुच्छा ही होता मेरी और उसकी मुलाकात हो गई थी मा मुझे मिलने आय थी प्रणा दीदी इसमे आश्चरे की कोई बात नहीं दुनिया चाहे नहमानी लेकिन इससे अच्छे मा मुझे मिलने यहा आय थी हम दोने गले मिलकर खुब अवरोय थी दीदी उसने मुस्से का मा से भी कोई मान अपमान करता है क्यों उसने मुस्से माफि मा कि मेरे सामने दामन पहला है भायू मैं नहीं जान दे लिए क्योही मेरे मा से आखरे मुलाकात की आखरे मुलाकात शान तो जाए शान तो जाए कामनी के शादी पे जो साड़ी तुमने वापिस की थी ये वही है दोना पिक्ते तुम्हारा गुसा नहीं के यह दिदी खुम्हार सुम्हार सुम्हार रचमी के यहादी नहीं के यह ही तुम्हार दंड धे ब问题 वहादी यहार बाल relief पेटा पारू पिता जी पिता जी मझे भी दाजी, इस्ट बूल जा रुम्ना पर चेटा जा शीर की निदी मुझे भूल खुल जो मुझे एक जिरिक भी घी मिझे प्रुचों मुझे एक जिरिक भी आप झाल झाल